Hello friends, welcome to Gate Smasher. Let's understand a numerical. और इस Numerical से आपको indexing का जो टॉपिक है उसको समझने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, क्योंकि अगर आप किसी भी टॉपिक को कहीं से भी अगर आप indexing को सर्च कर रहे हो, indexing के टॉपिक को पढ़ रहे हो, तो अगर आप बिना Numerical के पढ़ रहे हो तो आपको वो बिल्कुल क्लियर नहीं होगा। आप सिर्फ थ्योरी पढ़ रहे हो मतलब उसकी, लेकिन अगर आपको उसके पूरे कॉन्सेप्ट को समझना है तो आपको इस Numerical की हेल्प लेनी ही पड़ेगी। चाहे इस Numerical को ले लो, चाहे किसी भी Numerical को, जब हम वैल्यू से उस चीज़ को सॉल्व करते हैं तो आपको वो कॉन्सेप्ट प्रॉपरली क्लियर होगा। तो यहाँ पे पहले indexing तो बाद में देखते हैं हम, सबसे पहले इस Numerical को समझते हैं कि Numerical में हमें क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें निकालनी है। तो consider a hard disk. Hard disk is given in which block size is thousand bytes. Each record is of size two fifty bytes. If the total number of records are ten thousand and all the data that we are entering in the hard disk without any order, मतलब data जो है वो unordered है, what is the average time complexity to search a record from the hard disk? तो हमें दिया क्या है यहाँ पे, एक हार्ड डिस्क है, हार्ड डिस्क को ब्लॉक्स में डिवाइड किया हुआ है और हर ब्लॉक का साइज कितना है, थाउजेंड बाइट। और उसके बाद इन ब्लॉक्स में डालना क्या है, रिकॉर्ड, क्योंकि रिकॉर्ड मतलब टेबल के अंदर जो हम रो की बात करते हैं, टेबल में रोज है तो उन रोज को हमें इन ब्लॉक्स के अंदर डालना है। हर रो का साइज, इसको आप रो भी बोल सकते हो या रिकॉर्ड भी बोल सकते हो, तो हर रो का साइज कितना है, टू फिफ्टी बाइट। और ऐसी कितनी रोज डालनी है, कितने रिकॉर्ड्स डालने हैं, टेन थाउजेंड रिकॉर्ड्स। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे हार्ड डिस्क को हमने ब्लॉक्स में डिवाइड किया हुआ है। हमेशा हार्ड डिस्क कभी भी डायरेक्टली यूज नहीं करते, हमेशा हम उसको लॉजिकली डिवाइड करते हैं ब्लॉक्स में, logically not physically. Logically blocks में डिवाइड करने का फायदा क्या है कि डेटा जो है वो प्रॉपरली एफिशिएंट वे से हम उसमें इंसर्ट कर सकते हैं। अगर एक सिंपल सा एग्जांपल लें हम, अगर मुझे कोई बुक लिखनी है और उस बुक में दस हजार लाइंस हैं, मतलब जो भी मैंने कंटेंट लिखना है वो कंटेंट को मुझे बुक में पब्लिश करना है। अब वो दस हजार लाइंस है, तो क्या मैं एक पेज में, एक ही पेज में सारी लाइंस डाल दूंगा? अगर मैं एक ही पेज में सारी लाइंस डाल दूंगा तो उसको पढ़ना जो है वो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो जैसे अगर मैं एक सिंपल बुक का एग्जांपल लें तो इस बुक में अगर हम बात करें कि ten thousand number of records हैं, तो क्या वो ten thousand number of records एक ही पेज में है? नहीं। हमने क्या किया, इस बुक को पहले पेजेस में डिवाइड कर दिया या ब्लॉक्स में। तो पेजेस और ब्लॉक्स एक ही बात है, तो ब्लॉक्स में डिवाइड कर दिया। अब हर एक ब्लॉक में डेटा को पुट करेंगे। So this is the concept. तो यहां पे हमने ब्लॉक्स में हर ब्लॉक का साइज जो है वो फिक्स लिया है, वन थाउजेंड बाइट। ये अलग अलग भी हो सकता है, बट Numerical सॉल्व करने के लिए बेटर है कि आप इसको फिक्स ले लो। हर ब्लॉक का साइज थाउजेंड। अब इसमें जो रिकॉर्ड डालना है वो रिकॉर्ड का साइज कितना है, two fifty bytes, two fifty bytes. तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या आता है, number of records, number of records we can put, we can put in every block. Her block में कितने नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स हम डाल सकते हैं, कैसे निकालोगे? Very simple, thousand byte capacity है और हर रिकॉर्ड का साइज कितना है, टू फिफ्टी बाइट। मतलब एक बॉक्स है, उस बॉक्स में कुछ आइटम डालनी है, वो आइटम का साइज है टू फिफ्टी बाइट और बॉक्स का साइज है हजार बाइट। तो ऐसी कितनी आइटम्स डलेंगी, चार आइटम्स जो है वो डलेंगी। तो यानी आप बोल सकते हो कि हर ब्लॉक में चार रिकॉर्ड, चार चार रिकॉर्ड जो है आप डाल सकते हो इस तरीके से, एक दो तीन। अब ये रिकॉर्ड में है क्या, स्टूडेंट, let's say अगर मैं स्टूडेंट का एग्जांपल ले कि दस हजार रिकॉर्ड जो डाल रहे हैं वो स्टूडेंट का रिकॉर्ड है, स्टूडेंट का टेबल है, तो क्या होगा, स्टूडेंट का आईडी, स्टूडेंट का नेम, स्टूडेंट का फादर नेम, स्टूडेंट का मदर नेम, स्टूडेंट का एज, इस तरीके से रिकॉर्ड की जो वैल्यूज है, रिकॉर्ड की जो वैल्यूज है वो यहाँ पे स्टोर हो जाएंगी। अब दूसरा पॉइंट यहाँ पे क्या बनता है कि अगर टोटल नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स डाल रहे हैं दस हजार, तो मुझे कितने नंबर ऑफ ब्लॉक्स चाहिए। Now the second point is number of blocks required, total number of blocks required, total number of blocks कितने रिक्वायर्ड है, मतलब मुझे ऐसे सच कितने ब्लॉक्स चाहिए, तो मेरे को कितने रिकॉर्ड्स डालने हैं, टेन थाउजेंड, और हर एक मेरे को कितने रिकॉर्ड डालने हैं यहाँ पे, टेन थाउजेंड, और हर एक ब्लॉक में कितने रिकॉर्ड आ रहे हैं, चार, तो यानी आपको टोटल पच्चीस सौ ब्लॉक्स चाहिए। टोटल कितने ब्लॉक्स चाहिए, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ब्लॉक्स डालोगे, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ब्लॉक्स आपको चाहिए हार्ड डिस्क के अंदर, क्योंकि हर में चार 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 चार, तो twenty five hundred into four ten thousand. तो ये सारे रिकॉर्ड्स अगर आप हार्ड डिस्क में डालना चाहते हो तो आपको पच्चीस सौ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ब्लॉक्स लेने पड़ेंगे और फिर आपका डेटा पूरा फिट हो जाएगा। दूसरा पॉइंट यहाँ पे क्या याद रखना है, ये लाइन कि जो डेटा डाला है वो कैसे डाला है, अनऑर्डर्ड। ऑर्डर और अनऑर्डर का मतलब है कि या तो हम डेटा डाल सकते हैं सॉर्टेड वे, जैसे roll number one two three four five six seven eight, या फिर हो सकता है मेरा डेटा ही कुछ इस तरीके से है जिसमें कोई ऑर्डर बन ही नहीं रहा, मतलब roll number one ten twenty thirty five hundred two, इस तरीके से भी हो सकता है डेटा। तो जो भी आपको क्वेश्चन में गिवन है आपको उसके अकॉर्डिंग हम सॉल्व करेंगे। तो अगर आप मान के चलो कि इसमें हमने डेटा जो है वो सारा पुट कर दिया, टोटल नंबर ऑफ मेरे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ब्लॉक्स जो है वो लगेंगे। अब जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि indexing काम कैसे करती है, ये एक्चुअल में बेसिक आर्किटेक्चर क्या होता है, सीपीयू क्वेरी को प्रोसेस करता है। तो सीपीयू के पास एक query I, select star from let's say student where where roll number is equal to three four five. कुछ भी query I where roll number is equal to three four five. अब इसको सर्च करने के लिए डेटा तो हमारा हार्ड डिस्क में पड़ा है, तो होता क्या है, एक ब्लॉक, मतलब एक ब्लॉक जो है वो रैम के अंदर आएगा, क्योंकि रैम का साइज तो लिमिटेड है। अगर सारा डेटा आप रैम में ही रख सकते हो तो हार्ड डिस्क को निकाल लो सिस्टम से, आप सारा डेटा रैम में रख लो, लेकिन रैम जो है वो क्या होती है, लिमिटेड, दो जी बी, चार जी बी, आठ जी बी, सोलह जी बी और हार्ड डिस्क वन टेराबाइट। तो अब रैम में सारा डेटा तो रख नहीं सकते, तो होगा क्या, होगा क्या जनरल अगर हम देखें, let's say अगर इस बुक में मुझे किसी टॉपिक को सर्च करना है तो कुछ भी डेटा, कोई भी सॉर्टेड नहीं है, कोई क्लू नहीं है, हम बिल्कुल फ्रेशर हैं, हमने कुछ वैल्यू को ढूंढना है, कोई रो को ढूंढना है, तो कैसे ढूंढेंगे उस रो को? एक एक करके पेज को शफल करेंगे, एक एक करके पेज को शफल करेंगे, शफल करने के बाद स्कैन करेंगे, फिर फिर पेज शफल करेंगे, स्कैन करेंगे, फिर शफल करेंगे, स्कैन करेंगे, इस तरीके से। तो वही काम यहाँ पे कर रहे हैं हम। क्या कर रहे हैं, इस ब्लॉक को रैम में लाएंगे, रैम में लाने के बाद उसको स्कैन करेंगे, अगर मिल गया तो गुड, नहीं मिला roll number three four five तो इस ब्लॉक को वापस भेजो, दूसरे ब्लॉक को लाओ। फिर दूसरे ब्लॉक को कॉल किया और उसको सर्च किया, स्कैन किया, नहीं मिला तो वापस, मिल गया तो गुड है। तो वापस क्यों भेज रहे हैं? क्योंकि रैम का साइज लिमिटेड है, ऐसे तो सारे ब्लॉक्स इसमें ही भर जाएंगे, तो इसीलिए। और और भी तो प्रोसेस यूज कर रहे हैं ना इस रैम को, जरूर थोड़ी ना कि सिर्फ एक प्रोसेस, मल्टीटास्किंग एनवायरनमेंट है, तो बहुत सारे लोग जो है वो रैम को शेयर कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपसे अब पूछा गया what is the average time complexity to search a record from the hard disk. अब यहाँ पे कॉम्प्लेक्सिटी निकालनी है in terms of I O cost, in terms of I O cost. बड़ा ही ध्यान से सोचो इस टॉपिक को, इस मुद्दे को ध्यान से देखो कि अगर मैं इस ब्लॉक को यहां पे लेके आ रहा हूं तो कितने रिकॉर्ड है इसमें, चार। तो चार रिकॉर्ड को अगर सर्च करने में लेट से चार मिली सेकेंड लग रहे हैं, तो जब दूसरे ब्लॉक को लेके आऊंगा तो दूसरे ब्लॉक को भी सर्च करने में कितना टाइम लगेगा, चार मिली सेकेंड ही तो लगेंगे, क्योंकि हर ब्लॉक में सेम ही तो लाइंस है। मतलब अगर मैं बुक की बात करूं तो इस बुक में अगर एक पेज को स्कैन करने में चार सेकंड लग रहे हैं तो इस पेज को स्कैन करने में भी तो चार सेकंड ही लगेंगे, इसको भी चार सेकंड, इसको भी चार सेकंड। तो यहाँ पे टाइम टाइम जो है इसको सर्च करने का नहीं है, टाइम जो है आईओ कॉस्ट, मतलब कितने ब्लॉक्स को कॉल कर रहे हैं, that is the time complexity. तो कितने ब्लॉक्स को कॉल कर रहे हो, कितने ब्लॉक्स को कॉल कर रहे हो, तो ध्यान से देखो, अगर मैं बेस्ट केस की बात करूं, बेस्ट केस बेस्ट केस मतलब जिस टॉपिक को आप ढूंढ रहे थे, जिस रोल नंबर को आप ढूंढ रहे थे, वो पहले ब्लॉक में ही मिल गया। तो आपने एक ब्लॉक को कॉल किया, डेटा मिल गया, तो what is the time complexity in best case? One. What will be the time complexity in worst case? Worst case worst case मतलब आपने पहले ब्लॉक को कॉल किया, roll number three four five ढूंढा, नहीं मिला, फिर दूसरे को, फिर तीसरे को, फिर चौथे को, फिर पांचवे को, तो कहां मिलेगा वर्स्ट केस में? Last block. Last block का मतलब है पच्चीस सौ वाले ब्लॉक में। मतलब अगर वही बुक की बात करें तो आप किसी टॉपिक को ढूंढ रहे हो, जैसे ही आपने पेज इधर किया पहले पेज पे मिल गया। और ये भी हो सकता है कि आप पूरा स्कैन करने के बाद बिल्कुल लास्ट पेज में वो वैल्यू मिले। तो ऑब्वियस ही बात है, बेस्ट केस में एक ब्लॉक को स्कैन किया, वर्स्ट केस में पच्चीस सौ ब्लॉक्स को शफल करके स्कैन किया। तो एवरेज केस का मतलब क्या बना? एवरेज केस सिंपल पच्चीस सौ divide by two, that is twelve fifty. Twelve fifty linear search है ये, क्या है एक तरह से लीनियर सर्च ही तो लगा रहे हैं हम, लीनियर सर्च ही यूज होगी क्योंकि डेटा जो है वो अनऑर्डर्ड है। तो अगर हम n number of blocks हो तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी? n, average case में n by two, जिसको आप ऑर्डर ऑफ n भी लिख सकते हो। तो लीनियर सर्च में टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है? Order of n। और अगर यहां पे मैं थोड़ा सा चेंज कर दूं, अगर डेटा मैं बोल दूं ऑर्डर्ड है, अगर मैं डेटा बोल दूं ऑर्डर्ड है, गिवन है कि डेटा जो है वो ऑर्डर्ड है, मतलब roll number one two three four five six seven eight sorted है। अगर डेटा सॉर्टेड है तो लीनियर सर्च क्यों लगानी, बाइनरी सर्च लगाओ। बाइनरी सर्च क्या होती है? वो तभी लगती है अगर डेटा जो है सॉर्टेड हो, या तो असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग, वो मैटर नहीं करता, बट डेटा सॉर्टेड होना चाहिए। तो डेटा अगर सॉर्टेड होगा तो मैं बाइनरी सर्च लगाऊंगा। तो बाइनरी सर्च क्या कहती है? Time complexity log n base two. तो उस केस में फिर क्या हो जाएगी? Log n base two, that is twenty five hundred. तो twenty five hundred base two, it is eleven twelve, it is I think twelve. तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अगर लीनियर सर्च लगा रहा हूं अनऑर्डर्ड के केस में तो लीनियर ही लगेगी, तो ट्वेल्व फिफ्टी। और अगर मैं बाइनरी सर्च लगा रहा हूं, अगर डेटा ऑर्डर्ड है तो कितनी हो गई? ट्वेल्व, बहुत ही कम रह गई। लेकिन indexing कहता मैं इससे भी कम कर दूंगा। अभी यहां पे indexing तो आई नहीं है, ये तो हम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकाल रहे हैं विदाउट indexing. अब यही क्वेश्चन हम विद indexing करेंगे तो आपको तब क्लियर होगा कि एक्चुअल में indexing ने क्या किया।
कैसे आईओ कॉस्ट को रिड्यूस किया। तो ट्वेल्व आपको लग रहा होगा कि ट्वेल्व तो इससे कंपैरेटिवली बहुत कम है, लेकिन indexing कहता मैं ट्वेल्व से भी कम करूंगा वैल्यू। कैसे कम करेगा वो हम फर्दर वीडियो में देखेंगे। तो इस वीडियो से आपको एक बिल्कुल एक पॉइंट ऑफ व्यू बन जाएगा कि indexing क्यों यूज कर रहे हैं हम, विदाउट indexing क्या होता है। So this is how we search the data in database management system. Thank you.